नमस्कार दोस्तों, जीएस हिंदी की तरफ से आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, अक्सर हमसे अभ्यर्थी बात करते हैं, फ़ोन करते हैं कि NCERT का महत्व क्या है यूपीएससी के लिए, NCERT को कैसे पढ़ना चाहिए, नई NCERT पढ़ें या पुरानी NCERT पढ़ें, NCERT के साथ या उसके बाद हम क्या पढ़ें। तो आइए चलिए चलिए इन्हीं सब बातों पे चर्चा करें। तो दोस्तों, NCERT का महत्व क्या है? यदि आप किसी भी सफल अभ्यर्थी से पूछेंगे तो उसने NCERT की किताबों का अध्ययन जरूर किया होगा। तो NCERT हमें बेसिक जानकारी प्रोवाइड करती है किसी भी सब्जेक्ट के लिए। एक हमें जो परिभाषाएं होती हैं, चीज़ें कैसे काम करती हैं, वो हमें प्रोवाइड करती है NCERT, और सरल भाषा में समझाई गई होती हैं इसमें सारी चीज़ें, क्योंकि NCERT किसी कक्षा में पढ़ रहे छात्रों के बौद्धिक स्तर को ध्यान में रखते हुए बनाई गई हैं। वो इस तरह बनाई गई हैं कि बच्चे भी उसको आसानी से, सहजता से, सरलता से चीज़ों को समझ लें। और NCERT से कई बार सीधे प्रश्न भी पूछे गए हैं आईएएस की परीक्षा में। हम NCERT का इस्तेमाल कई बार एलिमिनेशन मेथड के द्वारा एक दो ऑप्शन को हटाने में भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से NCERT का महत्व काफ़ी बढ़ जाता है यूपीएससी के लिए। तो अब हमें जान लेना चाहिए कि हमें NCERT कैसे पढ़नी चाहिए। तो दोस्तों, NCERT पढ़ने के दो तरीके हैं, क्लास वाइज या सब्जेक्ट वाइज। क्लास वाइज में हमने एक कक्षा की, मतलब छठी कक्षा की जैसे सारी NCERT पढ़ ली, फिर सातवीं की पढ़ ली, फिर आठवीं की पढ़ ली। और सब्जेक्ट वाइज जैसे हमने हिस्ट्री की NCERT उठाई तो छोटे से शुरू करते हुए बढ़ती हुई क्लास की सारी की सारी पढ़ ली। तो दोनों को अगर हम कंपेयर करेंगे तो सब्जेक्ट वाइज पढ़ना ज़्यादा बेनिफिशियल है, हमें ज़्यादा उपयोगी है हम हमारे लिए, क्योंकि जब हम सब्जेक्ट वाइज पढ़ते हैं तो चीज़ें हमें एक विषय के बारे में आसानी से उसमें आगे आगे नई नई चीज़ें पता चलती रहती हैं, तो वो हम उसको आसानी से समझते रहते हैं। तो हमें एक सब्जेक्ट हमारा एक प्रिपेयर होना शुरू हो जाता है। अब लोग हमसे पूछते हैं कि NCERT के हमें नोट्स बनाने चाहिए, NCERT को अंडरलाइन हाईलाइट करना चाहिए। तो दोस्तों, NCERT का जो मेन यूज़ है वो यही है ना कि हमें बेसिक जानकारी मिल जाए, डेफिनेशंस मिल जाए, हमारा एक बेस स्ट्रांग हो जाए। तो उसके लिए अलग से नोट्स बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन जहाँ भी आपके सामने कोई ऐसा फैक्ट आता है, जैसे कोई डेफिनेशन आती है, तो उसको आप अंडरलाइन कर लीजिए, हाईलाइट कर लीजिए, और अगर कुछ और बातें हैं तो उसको आप साइड में मार्जिन में लिख सकते हैं। अलग से नोट्स बनाना आ, में आप टाइम वेस्ट ना करें।
दोस्तों, अब आगे बात करते हैं कि नई NCERT पढ़ें या पुरानी NCERT पढ़ें। दोस्तों, दोनों NCERT ही समान रूप से उपयोगी हैं। दोनों के ही अपने अलग-अलग फ़ायदे हैं। पुरानी NCERT में चित्र कम थे, जानकारी ज़्यादा थी। नई NCERT में चित्रों के माध्यम से, फिगर्स, डायग्राम्स के माध्यम से बताया गया है, लेकिन दोनों का पर्पज़ एक ही है कि बच्चों को, छात्रों को जो चीज़ों की बेसिक नॉलेज है, जो अंडरस्टैंडिंग है, वो हो जाए। तो हमें पुरानी NCERT को खोजने में अपना समय वेस्ट नहीं करना है। कई बार हमसे लोग पूछते हैं कि सर ये वाली इस क्लास की पुरानी NCERT चाहिए, अपना टाइम वेस्ट करते हैं, इंटरनेट पे ढूंढते रहते हैं। तो उसमें हमें टाइम वेस्ट नहीं करना है, क्योंकि जो मेन पर्पज़ है अगर वो हमारा नई NCERT से सॉल्व हो रहा है तो हमें नई NCERT फॉलो करनी चाहिए। तो जो आपको सहजता से उपलब्ध है वो NCERT आप पढ़ सकते हैं। समय के साथ साथ नई NCERT में जो आउटडेटेड चीज़ें थीं पुरानी NCERT की, वो हटा दी गई हैं, तो इसलिए नई NCERT भी हम पढ़ सकते हैं और समान रूप से वो हमें फ़ायदा देगी। अब अगला प्रश्न आता है कि NCERT को पढ़ने में कितना समय लगाना चाहिए और साथ में क्या पढ़ना चाहिए। तो दोस्तों, NCERT की किताबें तैयारी की शुरुआत में हमें पढ़नी चाहिए। अगर हम तैयारी शुरू कर रहे हैं आईएएस की, तो करंट अफेयर्स के साथ-साथ हमें NCERT पढ़नी है और दो से तीन महीने के अंदर हमें NCERT की जितनी भी किताबें हैं आईएएस के लिए ज़रूरी, वो सारी की सारी पढ़ लेनी है। और साथ में करंट अफेयर्स के लिए आप G S Hindi dot com या न्यूज़पेपर को फॉलो करें रेगुलरली। और एक तरीका ये भी है NCERT पढ़ने का कि आप दो विषय की NCERT एक साथ पढ़ सकते हैं, क्योंकि एक ही विषय की NCERT दिन भर पढ़ने से कई बार बोरियत होने लगती है। तो आप चाहें तो दो NCERT, दो विषय की NCERT उठा लें, जिसमें से एक थोड़ा सा टेक्निकल अंडरस्टैंडिंग वाला सब्जेक्ट हो और दूसरा एक स्टैटिक सब्जेक्ट हो, तो वो आप दो NCERT पढ़ लें, तो इससे आपको NCERT पढ़ने में रुचि बनी रहेगी। अब दोस्तों NCERT के बाद हमें और क्या पढ़ना है, तो NCERT के बाद दो और ऐसे रिसोर्सेज हैं, दो और ऐसी वेबसाइट्स हैं जहां आपको आपको बेसिक किताबें आपको डाउनलोड करने के लिए फ्री में मिल जाती हैं, जो है एन आई ओ एस की वेबसाइट है जिसका लिंक दिया गया है, और दूसरा है इग्नू की वेबसाइट जिसका भी लिंक दिया गया है। तो एन आई ओ एस की किताबें और इग्नू की किताबें भी NCERT की किताबों के जैसी ही हैं, जो हमें बेसिक नॉलेज अंडरस्टैंडिंग प्रोवाइड करती हैं। तो हमें ऐसा नहीं करना है कि हमने पहले NCERT पढ़ ली, फिर एन आई ओ एस की किताबें पढ़ना स्टार्ट कर दिया सारी, फिर इग्नू की पढ़ना स्टार्ट कर दिया। नहीं, NCERT पढ़ लीजिए और एन आई ओ एस या इग्नू से कुछ सेलेक्टेड टॉपिक्स आपको पढ़ने हैं। जैसे एन आई ओ एस के हिस्ट्री में देखेंगे तो आर्ट फॉर्म्स, कल्चर, पेंटिंग्स, ये सब चीज़ें इसमें अच्छे तरीके से हैं। तो एन आई ओ एस में जाएं और सिर्फ वही वाली पीडीएफ आप डाउनलोड कर लें। तो एक आपको अलग से पोस्ट हम बाद में देंगे कि एन आई ओ एस और इग्नू में से सेलेक्टेड कौन-कौन सी चीज़ें आपको पढ़नी है। अब इग्नू में क्या होता है, जैसे आपके ऑप्शनल होते हैं, सोशोलॉजी ऑप्शनल है तो उसमें आपको इलेवन ट्वेल्थ में सोशोलॉजी की बुक्स मिल जाएंगी, तो वो आपको बेसिक बेस बनाने के लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगी। तो NCERT अगर आपने पढ़ी है अच्छा है, साथ में अगर आपने सेलेक्टेड एन आई ओ एस या इग्नू की चीज़ें पढ़ी हैं तो अच्छा है। पर ये ना करें कि पहले NCERT सारी पढ़ी, फिर एन आई ओ एस की किताबें पढ़ी, फिर इग्नू की किताबें सारी पढ़ी, क्योंकि सिर्फ इन किताबों से हमारे यूपीएससी क्लियर नहीं होगा, साथ में हमें और भी चीज़ें पढ़नी है। तो हमें किसी भी चीज़ का रिसर्च स्कॉलर नहीं बनना है, हमें जो मतलब की चीज़ें हैं वही पढ़नी है। अब आगे बात करते हैं कि आगे हमें NCERT के साथ और क्या पढ़ना है। तो दोस्तों ये बात आप जान लीजिए कि सिर्फ NCERT से आप आईएएस की परीक्षा को पूरी तरीके से क्वालिफाई नहीं कर सकते, साथ में और भी किताबें ज़रूरी हैं। तो साथ ही साथ NCERT को पढ़ने के बाद आप एक पाठ्यक्रम की पुस्तक भी ले लें। जैसे अगर आप पॉलिटी की आपने NCERT पढ़ ली है तो बाद में जब आपने सारी NCERT आपकी कंप्लीट हो गई तो उसके बाद अगर आपको पॉलिटी पढ़नी है तो बेस तो आपका NCERT से पहले ही तैयार हो चुका है। तो अब आप आगे डी डी बसु, सुभाष कश्यप या लक्ष्मीकांत की पॉलिटी की किताब में से कोई एक किताब ले सकते हैं और वो आप पढ़ना स्टार्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों NCERT के बारे में यदि आपका और कोई डाउट है या हमसे कोई चीज़ अगर छूट गई है तो वो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, हम उसके बारे में आप, में भी आपको जानकारी देने की कोशिश करेंगे। धन्यवाद।